वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें यूटूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला मेरे नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं यूटूब चैनल दोस्तों यहां पर हम लोग हिस्ट्री और जोग्रफी के एंसी क्यू कवर अप कर वा रहे हैं जो कि बहुत इंपोर्टेंट है आपके हर एक अपकमिंग एक्जाम के लिए तो आप लोग अगर अभी तक चैनल से नहीं चुड़े हैं तो आई रिक्वेस्टरी को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को जरूर प्रेस करिएगा इसके अलावा चैनल पर जो शौर्ट्स आ रहे हैं उन शौर्ट्स को भी जरूर देखिए जो की अपने आ पर है कि भारत की सरवाधिक बड़ी जन जाती यह कौन सी है भील है गोंड है संथाल है या फिर थारू तो सही आंसर यहां पर क्याएगा हमारा ऑप्षन बी यानि की गोंड यह इंडिया की सबसे बड़ी जन जाती है इसके बाद अगले कोशन की बात करते हैं यहां पर यानि की नीलगिरी की पहाडियों पर यह निवास करती है इसके बाद अगले कोशन की बात करते हैं इसमें पूछा गया है कि निम्लिके जन जातियों में से कौन बहुपती विवहा की प्रता को मानता है यह कादर है लोड़ा है यह मुंडा है या फिर टोडा तो सही आंसर option D यानि की टोडा ट्राइब जो है वो बहुपती विवहा की प्रता को मानता है नेक्स्ट कोशन की बात करते हैं इसमें पूछा गया है आपसे की एक जन जाती जो सरहुल तेवहार मनाती है वो कौन सी है संथाल है मुंडा है या फिर यह भील है या फिर थारू तो सही आंस चाहते हैं इन तीनों एक्जाइम के अगर आप तयारी करने चाहते हैं तो स्टेडी फॉर सिवल सर्विसेज के को आप जोइन कर सकते हैं कंप्लीट तयारी के लिए यह वन स्टॉप डेस्टिनेशन है यहां पर आपको सब कुछ मिलेगा इसमें स्टेडी मैटिरियल रहेग टेस्ट सिरीज रहेंगी पेड कुईज रहेंगी सब कुछ आपको एक ही जगा पर मिलेगा और यह सब को सफिशेंट होगा आपके एक्जाम को क्रेक करने के लिए एक्जाम को निकालने के लिए लेटेस्ट ग्रूप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रूप में आपको ए इस नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं या फर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपग कर सकते हैं और यह लेटेस्ट गुरुप जो है इसमें आप एड्मिशन ले सकते हैं अगले कोष्चन की बात करते हैं इस कोष्चन में यहां पर पूशा गया है कि कौन सा है जो कि सुमेलित नहीं है बी हू असम का है सही है ऊदू कोन से स्टेट का है यह फेस्टिवल कमिंट सेक्षम में आप लोग économique सेक्शन अप बताएगा पुंगल की बात करें तमिलनाडु एकदम सही है, बैसाखी की बात करें, पंजाब एकदम सही है, आंसर हमारा क्या होगा, option B, क्योंकि यही है, जो की सही नहीं है, इसके बाद next question की बात करते हैं, इस question में आपसे यहाँ पर पूछा गया है, कि निमलिखित में से कौन सा यूग मुझो है, वो सही सुमेलित नहीं है, गोवा, कोंकरी, मेगाले, खासी, नगालेंड, अंगामी, तिबबत, तिबबती, तो सही आंसर यहाँ पर हमारा क्या होगा, आपको यह बताना है, ठीक है, तो आंसर क्या होगा, हमारा option D, बाकी अगर गोवा की बात करें, कोंकरी, मेगाले की बात करें, खासी, और नग लिकत जनजातियों में से किसमें बहुपतित्व की प्रथा मानी जाती है, यह गोंड हैं, नागा हैं, जौनसारी हैं या फिर टोड़ा, तो सही आंसर हमारा क्या होगा, एक तो जौनसारी और दूसरा है टोड़ा, इन दोनों में ही बहुपतित्व की प्रथा है, so let's see कि answer क्या होगा हमारा option c यानि कि 3 और 4 यह हाँ पर हमारा सही होगा इसके बाद चलते हैं अगले question पर इसमें आपको list दे रखिये दो और नीचे code दिया हुआ है आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही होगा तो सबसे पहले यहां पर हम बात करें कि साटकी इसकी बॉमला की तो एक तरफ ये tribe दे रखेंए और एक तरफ आपको छेतर दे रखेंए तो बॉमला की बात करें तो बॉमला ये जो tribe ये कहाँ पाई जाती है ज्जारखंड में so, इसका मेच किस्ते होगामारा जहरखांड से भूटिया ट्राइब की बात करें, तो भूटिया जो ट्राइब है ये कहां पर पाई जाती है ये अपके अंडमान निकोबा, तो अमारा कोड क्या बनेगा,गा है याह ठी 4321 यह हमारा यहां पर code आएगा 4321 तो यहां पर answer क्या होगा हमारा option A 4321 ठीक है चलो अगले question पर चलते हैं इस question में यहां पर आपको एक सूची दे रखें फिर नीचे code दिया हुआ है और आपसे पूशा गया है कि वही कौन सा इसका code होगा यह आपको बताना है ठीक है चलो अब यहां पर देखते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी टोडा की तो टोडा का relation किस से है तमिलनाडू से इसके बाद लेपचा की बात करें तो लेपचा कहां पर पाई जाती है सिक्किम में इसके बाद विरहोर की बात करें तो विरहोर यह कहां पर जहारखंड की ट्राइब है और गारों की बात करें तो मेगालिया सो कोड क्या होगा हमारा 3-4 स्वरी जस्ट अ सेकेंड 3-1-4-2 31-42 यह यहां पर हमारा कोड होगा ठीक है 31-42 यानि कि option B जोगा वो यहां पर हमारा सही answer होगा इसके बाद चलते हैं next question पर इस question में यहां पर पूशा गया है कि भारत में जनजातियों के निर्धारन का क्या आधार है सांस्कृतिक विशेशी करण और विभिन आवास, भाषा और बोली, सामाजिक रीती रिवाज की विभिनताएं इसके बाद अगले question की बात करते हैं इस question में यहां पर पूशा गया है कि भारत की सरवादिक आध जनजाती यह कौन सी है गोंड है, जारवा है, जुआंग है या फिर यह लेपचा है तो सही answer कहाएगी हमारा option B यानि की जारवा इसके बाद चलते हैं अगले question पर इस question में पूचा गया है जूमिंग करते हैं या फिर जूमिंग अग्रिकल्चर जो है, यह कौन करते हैं भोटिया करते हैं, खासी करते हैं, संथाल या फिर टोडा तो सही answer कहाएगा option B, मेगालिया में रहने वाली यो ट्राइब है खासी यह करती है, जूमिंग करशी, ठीक है या फिर जूम केती, इसके बाद अगले question की बात करें, यहाँ पर आपको दो list दे रखी हैं और आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा code सही होगा ठीक है, सो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें किसकी गदीज की, तो गदीज यह आपकी जो ट्राइब है, यह कहाँ पर पाई जाती है, हिमाचल प्रदेश में टोड़ा ट्राइब को अभी हम कई बार देख चुके हैं, तो आंसर क्या आएगा हमारा तमिलनाडू, खासी ट्राइब की बात करें, मिघालिया, और नगा ट्राइब की बात करें तो मनी पूर। तो code क्या होगा हमारा, 2413, 2413, यह हमारा code होगा, तो let's see the answer, तो option D जो है वो यहाँ पर हमारा सही answer होगा, इसके बाद चलते हैं अगले question पे, इस question में यहाँ पर आपसे पूशा गया है कि बांगलादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा को निमलिकित में से किस नाम से जाना जाता है, अब यह लोहित नाम से जाना जाता है, या फिर यह पदमा नाम से जाना जाता है, या फिर काली गंगा या फिर नव गंगा आप सबको ये चीज बहुत अच्छे से क्लियर होगी पद्वा नाम से इसको जाना जाता है अगला कोशन है इसमें पूशा गया है कि ये कथन आपको दे रखा है और एक उसका कारण दिया हुआ आप से पूशा गया कि कौन सा कोड यहां पर सही होगा तो कथन है कि गंगा बहुत ही प्रदोश्यत नदी है कारण ये है कि जो नदी जितनी पवित्र होती है वह उतनी ही अधिक प्रदोश्यत होती है अब इस वाले कथन का अपने आप में कोई औचित नहीं है कि ये बात ठीक है चली ये पवित्र नदी है तो वहाँ पर लोग पूजा पार्ट करेंगे इसनान करेंगे बट ये में कौज नहीं है गंगा के पॉलिटेड होने का ठीक है तो आंसर हमारा क्याएगा option C A सही है गंगा पॉलिटेड है no doubt और इसका last का जो stretch है उसमें ये और जादा प्रदूशित हो जाती है लेकिन जो ये इसका कारण दिया हुआ है कि ये पवित्र नदी है और जो भी पवित्र नदियां होती है वह बहुत जादा प्रदूशित होती है ये गलत है तो आंसर क्याएगा हमारा C इसके बाद अगले कोशन की बात करें इस कोशन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निमलिखित इस्थानों में से कहां पर भागी रती वा अलखनंदा ये नदियां मिलती है देव प्रयाग कर्ण प्रयाग विश्नु प्रयाग या फिर रुद्र प्रयाग तो सही आंस इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट कोशन पर इसमें आपसे पूछा गया है कि निमलिखित नदियों में से कौन एक यमुना की सहायक नदी नहीं है बेतवा चंबल केन या फिर रामगंगा आई होप की वाला आप्शन देखके आपको इसकी सहायक नदी नहीं है किसकी सहायक नदी है कमेंट सेक्शन में आप लोगों के आंसर का वेट करूँगा इसके बाद अगले कोशन में या पर पूशा गया है कि ब्रह्मोपुत्रा न बंगल भूटान और नेपाल है तो सही आंसर ऑप्शन यानि कि तिबद बंगलादेश और भारत चलते हैं नेक्स्ट कोशन ये आज के इस वाले सेशन का आखरी कोशन है इसमें पूछा गया है निमलिकित नदियों में से किसके शुरोत बिंदू लगभग एक ही है ब्रह्म तो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहां पर एंड करते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ठीक है तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू सो मच बबाई